Hello everyone, welcome again in the next video for the class 8 students and the topic is flames. बच्चों combustion चैप्टर का ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले अगर आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप फर्स्ट पार्ट को पहले देखिए और उसके बाद इस सेकंड पार्ट को देखने की कोशिश करिए। मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं ताकि आप लोगों को बहुत ही आसानी से वो लिंक मिल जाए। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए take out the pen and copies and start making the notes because we are talking about the flames. और यकीन मानिए बच्चों कि आपके एग्जाम्स में फ्लेम्स से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। आपके बुक में भले ही ये दो पेज में दिया हुआ है, मगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चंस जो होंगे वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में आते हैं, चाहे वो वन मार्क्स के हों या फिर नीचे की तरफ हम लोग चलते जाते हैं फाइव मार्क्स की तरफ। हमेशा इनको समझना है और बहुत ही आसान तरीके से आप आज ये समझ सकते हैं that how we can proceed this. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे flame. तो बच्चों flame के बारे में हम जैसे ही पढ़ते हैं हमें सबसे पहले इसके डेफिनेशन के बारे में मालूम होना चाहिए। तो it may be defined as the reason, flame flame may be defined as a region, as a region over which, over which flame may be defined as a region over which gases burn. यहां लिख दे रहा हूं मैं, गैसेस बर्न। ये आपको डेफिनेशन सबसे पहले याद होना चाहिए कि how the flame can be defined. तो बच्चों flame जब बात कर रहे हैं, अगर हम हिंदी में बात करें तो flame होता है लॉ। जैसे अगर आप कैंडल जलाते हैं तो कैंडल का ऊपर वाला जो फ्लेम्स दिख रहा है that is the flame. Actually वो है क्या? वो है एक रीजन। रीजन का मतलब होता है वो क्षेत्र, वो पार्ट जहां तक वही कोई गैसेस जो होता है वो जल रहा होता है। यानी अगर हम कैंडल की बात करें तो कैंडल वैक्स से बना हुआ है। वैक्स में हम लोगों ने आग लगाया, combustion किया, बर्निंग किया और उसके बाद एक रीजन्स दिखाई दिया हमें जो कि जल रहा है, तो उसी को हम flame कहते हैं। और उसके अंदर में बहुत सारी बातें और बहुत सारी एक्टिविटीज़। तो हम लोग अब बात करेंगे इनके डायग्राम की। एग्जाम में बच्चों डायग्राम बहुत ज़्यादा आता है, इसलिए आप इसके डायग्राम की अच्छे से प्रैक्टिस करिए। ओके, तो देखते हैं। तो इसके डायग्राम में मैं आप लोगों को एक छोटा सा तरीका बताता हूं जिसमें आप लोगों को बहुत ही आसानी से सब कुछ समझ में आ जाएगा और उसके सारे कंसेप्ट्स आपको ईजिली आपके ब्रेन में सेटअप हो जाएंगे। बच्चों flame के लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ इस तरह बनता है। देखो ध्यान दो सारे बच्चे, आप लोग इससे भी ज़्यादा अच्छा से बना सकते हो। This one is the first, this one is second and this one is third. Okay, और आपको मालूम है एक तरह का ये थ्रेड लगा रहता है और नीचे में क्या रहता है, कैंडल, जिसको ये किस चीज़ का बना हुआ है, वैक्स का बना हुआ है, है ना, वैक्स का बना हुआ है। ये कैंडल किसका है, वैक्स का बना हुआ है। बस ये दिमाग में रखना। अब बच्चों आप मुझे खुद बताइए, ये अगर मैं आप लोगों को रीजन्स दिखा दिया, रीजन्स मतलब क्षेत्र, मतलब जो flame जल रहा है वो इसी तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। मतलब रीजन्स के कितने पार्ट होते हैं, टोटली थ्री पार्ट्स, ठीक है। जो बाहर की तरफ दिख रहा है इसी को हम कहते हैं outer most zone, outer most zone. अच्छा, आउटर मोस्ट जोन किस चीज का, flame का। किसका flame, कैंडल का flame. Clear? Outer most zone of the candle flame. Clear? Okay बच्चों, जो आउटर मोस्ट जोन होता है उसमें कुछ बातों को हम लोगों को जानने की जरूरत है। जो आउटर मोस्ट जोन होगा, जो आउटर मोस्ट, वन नंबर देके मैं लिख रहा हूं, जो आउटर मोस्ट जोन होगा उसी को हम एक और नाम से जानते हैं, non luminous zone. Non luminous zone, ये नाम आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चंस ऐसा आता है कि which zone is the hottest zone, बात करेंगे हम लोग। उसके बाद देखो बच्चों, ये जो आउटर मोस्ट जोन होता है ये सबसे, ये तीनों जोन में से सबसे ज्यादा हॉटेस्ट जोन होता है, बहुत ही गर्म होता है, बहुत ही ज्यादा गर्म होता है। तो outer most zone, non luminous zone, hottest zone. और क्या होता है इसके अंदर, complete combustion, complete combustion takes place, complete combustion takes place. बच्चों एक्चुअली क्या है कि आपको मालूम है कि जो कंप्लीट combustion होता है ये तभी पॉसिबल है जब इसको sufficient amount of the air मिले, हवा इसको मिले। तो आप जरा सोचो, ये बाहर की तरफ है आउटर मोस्ट flame, बाहर की तरफ से एटमॉस्फेयर में इसको हवा आराम से मिल रहा है, यानी वो जो भी कैंडल जल रहा है, जो भी आपका वैक्स जल रहा है, वो आराम से यहाँ कंप्लीटली बर्न्ट होता है। नेक्स्ट वन, इसका जो कलर होता है वो ब्लू कलर होता है। बच्चों आप कभी ध्यान दिए हैं या नहीं दिए मुझे नहीं मालूम, लेकिन आज आप लोग ज़रूर कैंडल जलाकर ये ध्यान दीजिए कि उसका जो आउटर मोस्ट जोन होगा वो आपको दिखेगा कि वो ब्लू कलर का होता है, और ब्लू कलर का मतलब वहां पर कंप्लीट combustion हो रहा है, ठीक है। तो इसको आप लोग जल्दी से नोट करिए, इसको आप लोग जल्दी से नोट करिए। और ये पॉइंट मतलब आउटर मोस्ट जोन में इतना सारा पॉइंट आपको याद होना चाहिए। अगर आप में से कोई भी, आप लोगों, आप लोग अगर इस पॉइंट में से कोई भी पॉइंट अगर मिस कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं फिर आप सफ़र करेंगे। तो याद करिए, बहुत ईजी है। बाहर वाले जोन को आउटर मोस्ट जोन कहते हैं, ये इसका एक और नाम नॉन ल्यूमिनस जोन है, सबसे हॉटेस्ट जोन है, complete combustion takes place and the blue colour. एक छोटा सा एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, और वो एग्जाम्पल्स में मैं एक मैच स्टिक का यूज़ कर रहा हूँ सेम उसी तरह से। अभी इंसेंस स्टिक नहीं है, आप लोगों को मालूम है इंसेंस स्टिक जो अगरबत्ती यूज़ होता है वो चीज़ हम कैसे जलाते हैं। आप कभी घर में ट्राई करना है ना, हम लोग क्या करते हैं एग्जैक्टली। अगर मान लो मैंने इस तरह की माचिस जलाई और मुझे बोला गया कि इससे मुझे अगरबत्ती जलाना है या इंसेंस स्टिक जलाना है, तो बच्चों ध्यान से देखो, हम लोग ऊपर नहीं रखते, हम लोग इसको ऐसे ऐसे टच करते हैं ना। किसी चीज़ को मैं किसी पेन से लेके दिखा दे रहा हूँ क्या करते हैं एग्जैक्टली। कुछ बच्चे क्या जल रहा है, सॉरी ये बुझ गया, कुछ बच्चे क्या करते हैं या जो भी आपके घरों में होते हैं वो क्या करते हैं कि इस तरह से उन्होंने जला लिया और क्या करते हैं वो अगर कोई भी इंसेंस स्टिक है सपोज that, तो वो इसको ऐसे ऐसे टच करते हैं। नहीं बच्चों, आपको मालूम है, आपने साइंस का दिमाग लगाया है कि जो आउटर मोस्ट जोन होता है वो सबसे हॉटेस्ट। तो बच्चों आउटर मोस्ट कहाँ है देखो, तो जहाँ इसका लॉ ऊपर की तरफ जा रहा है वो आउटर, मतलब अपना अगरबत्ती इतना दूर में रखिए, बहुत जल्दी पकड़ेगा, चेक करिएगा, और जैसे ही आप अंदर रखेंगे बहुत ही कम जल्दी पकड़ेगा। ठीक है, ये समझ में आ रहा है सबको? ये पॉइंट के बारे में ध्यान देना है। तो outermost zone, it is the hottest zone of the candle flame, and if we want to burn something we should place the materials over the over the outermost zone. Because why? Because it is the hottest zone. Hottest zone है, इसका मतलब क्या हुआ? It is the in the in this zone the complete combustion takes place. अच्छे से पूरा जल जाता है। And why the complete combustion takes place? Because we all know that the complete combustion will take place under the sufficient supply of the oxygen. So if the oxygen is continuously supplying in that regions, we can say that the complete combustion takes place. And what is the color of the outermost zone? Comment करिए, कलर क्या है? ब्लू। अगर आपको कलर समझ में नहीं आता candle flame में, तो कम से कम आप अपने घर में जो गैस बर्नर होता है उससे आप अपने कलर को चेक कर सकते हैं। आपने देखा होगा जो गैस आपका जलता है वो ज़्यादातर ब्लू कलर का जल रहा है, यानी अगर कंप्लीट combustion हो रहा है, और आपने पढ़ा है the gases fuels, in the gases fuels the complete combustion takes place, तो वहां का जो कलर होता है वो ब्लू कलर का होता है। जल्दी से इसको नोट करिए ताकि हम फिर मिडिल जोन के बारे में बात करें। तो बच्चों नेक्स्ट आप हम लोग करते हैं और नेक्स्ट में इसमें हम लोगों को मिडिल जोन के बारे में जानना है। तो बच्चों जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं कि ये आपका सबसे फर्स्ट वाला बाहर की तरफ है, इसलिए आउटर मोस्ट जोन। तो मिडिल वाला जो जोन दिख रहा है आपको फ्लेम्स का, इसी को हम कहेंगे मिडिल जोन, मिडिल जोन। ठीक है, मैंने आउटर मोस्ट जोन में बहुत सारी बातें लिख पाई हूं, उम्मीद है कि आप अपने कॉपी में लिख रहे होंगे। सेकेंड वन मिडिल जोन। अब मिडिल जोन के बारे में कुछ बातों को पढ़ेंगे और यहीं पे पढ़ेंगे। मिडिल जोन जो है बच्चों, इसका जो दूसरा नाम होता है वो होता है ल्यूमिनस जोन। सबसे important luminous zone. Students oftenly confused in the non luminous zone and the luminous zone. तो याद रखिए आउटर मोस्ट जोन से हमने शुरू किया और वहां पर नाम है नॉन ल्यूमिनस जोन, और मिडिल जोन का क्या नाम हो गया, it is the luminous zone. ये जो जोन होता है वो थोड़ा सा मॉडरेटली हॉट होता है, moderately hot, moderately hot. Moderately कहने का मतलब ना ज़्यादा ठंडा रहेगा ना ज़्यादा गर्म रहेगा, मतलब ये हल्का फुल्का, मतलब जो बोलते हैं ना सूक्ष्म, उसके मुकाबले किस कंपैरिजन में? In comparison to the outermost zone as well as the innermost zone. ठीक है, ओके बच्चों, इसका जो, इसके अंदर क्या प्रेजेंट रहता है? इसके अंदर रहता है unburnt carbon particles, unburnt carbon particles, याद रखिएगा अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स। बच्चों अनबर्न्ट का मतलब होता है जो नहीं जला हो। कार्बन कहने का मतलब आप ये समझ लो, आपने देखा होगा कि कभी भी हम candle flame जलाते हैं तो ऊपर में थोड़ा ब्लैक रंग का कुछ स्मोक टाइप का निकलता है। बच्चों वो जो स्मोक निकल रहा है वो एक्चुअली मिडिल जोन से निकल रहा है and it is the carbon particles. ठीक है, जो अच्छे से नहीं जल पाते हैं, जो अच्छे से नहीं जल पाते हैं, तो अच्छे से नहीं जल पाते मतलब जैसे आउटर मोस्ट जोन में कंप्लीट combustion होता था, उसी तरह यहाँ पर जो होगा वो पार्शियल combustion होगा, मतलब थोड़ा जलेगा कुछ नहीं भी जलेगा। पार्शियल combustion समझ में आया? इस जोन में partial combustion it takes place. बच्चों जो इसका कलर होता है वो होता है yellow colour, yellow colour. Clear है? तो ये कुछ बातों को याद रखना है। मिडिल जोन का एक और नाम क्या है? Luminous zone. ये मॉडरेटली हॉट होता है, सबसे हॉटेस्ट नहीं होता। अनबर्न्ड, इसके अंदर क्या रहता है? अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल। याद रखना बच्चों, hashtag and hashtag important, मतलब ये दो पॉइंट तो कम से कम याद होना चाहिए क्योंकि इसी के ऊपर सारी एक्टिविटीज भी हैं। अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स, ओके, मतलब वो जो काला काला धुआं निकल रहा है, स्मोक निकल रहा है, it is because of the unburnt carbon particles. Okay, partial combustion हो रहा है तभी तो, कंप्लीट combustion होता तो उतना धुआं नहीं निकलता। आपने देखा होगा कि जो बड़े-बड़े, अ, हैवी व्हीकल्स होते हैं जैसे बसेस, ट्रक्स, और आप जब रोड पे देखते हैं तो किसी किसी बसेस ट्रक्स में बहुत ज़्यादा काला धुआं उसके साइलेंसर से निकलता है, मतलब वहाँ पर कंप्लीट combustion नहीं हो रहा, मतलब वो जो फ्यूल्स है, जो पेट्रोल या डीजल डाला गया है वो अच्छे से नहीं चल रहा, यानी वहाँ पर पार्शियल combustion हो रहा है, इसी के चलते धुआं बहुत ज़्यादा होता है। ओके, और इसका कलर अगर flame, चूंकि हम flame की बात कर रहे हैं तो flame में इसका कलर कैसा होगा? Yellow colour. अगर आपके गैस बर्नर में ब्लू कलर ज़्यादा और येलो थोड़ा कम हो तो समझिए कि आपका गैसेस फ्यूल्स अच्छे से जल रहा है। लेकिन बच्चों अगर ब्लू कलर थोड़ा कम हो जाए और येलो कलर थोड़ा ज़्यादा आ जाए, मतलब आपको बर्नर के साफ सफाई की ज़रूरत आ पड़ी है। तो ऐसा आप चेक कर सकते हैं कि वाकई आपको अपने एलपीजी गैस के बर्नर को साफ सफाई करना है या नहीं करना है। क्लियर? तो ये कुछ बातें हैं मिडिल जोन को लेकर। जल्दी से इसको नोट करिए ताकि हम लोग आगे बढ़ें। बच्चों अब हम बात करेंगे इनर मोस्ट जोन को लेकर। देखो आउटर मोस्ट जोन सबसे बाहर वाला, मिडिल जोन बीच वाला, और लास्ट में जो जोन बचा सबसे अंदर की तरफ, इसको हम बोलते हैं inner most zone. Inner most zone. बच्चों जो इनर मोस्ट जोन है ना, उसका कोई दूसरा नाम नहीं है, हम लोग सिंपली इनर मोस्ट जोन करके ही बात करते हैं। इनर मोस्ट जोन जो होता है वो सबसे लीस्ट हॉट होता है। लीस्ट मतलब सबसे कम गर्म होता है, कम गर्म होता है। इसलिए आपने कभी-कभी किसी किसी आदमी को देखा होगा वो अपना शो अप करने के लिए क्या करते हैं, अपने हाथों से इसके जो थ्रेड होता है उसको मसल देते हैं और आग को बुझा देते हैं, है ना। कभी कभी आपने ऐसा देखा, क्यों ऐसा? क्योंकि वो लीस्ट हॉट होता है, इन सब के मुकाबले थोड़ा कम गर्म होता है, इसलिए वो अपने हाथ से कर लेते हैं, थोड़ा बर्दाश्त भी करते हैं। आप ऐसा बिल्कुल मत करिए, क्योंकि आपको मालूम है don't learn safety by doing accident, ठीक है। तो बच्चों ये लीस्ट हॉट होता है, थोड़ा सबसे कम गर्म होता है, और एक्चुअली में इसके अंदर में क्या प्रेजेंट रहता है ये जरूरी है जानना। अनबर्न्ट वैक्स वेपर, बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट, वैक्स वेपर याद करो। अब बच्चे यहीं पे कंफ्यूज होते हैं इस जगह पे। मिडिल जोन में याद करो क्या होता था, अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल, वो काला काला धुआं। यहां पर है अनबर्न्ट वैक्स वेपर, मतलब बच्चों ये कैंडल जो वैक्स का बना हुआ है इसका ही, ये जब गर्म होगा तो इसका वेपर जो है वो निकल रहा है, और वो वेपर कैसा है, अनबर्न्ट है, मतलब अभी वो जला नहीं है। यानी अगर कभी किसी तरह से हम उसको बाहर निकाल सकें, ये पूरे जोन में ना जाने दें, अगर हम बाहर निकाल सकें तो वो it will catches fire, मतलब वो वैक्स वेपर, ये जो अनबर्न्ट वैक्स वेपर है जो कि इनरमोस्ट जोन में प्रेजेंट है, ये आग पकड़ सकता है, ठीक है। और अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल वो आग नहीं पकड़ेगा, वो तो पहले से ही पार्शियल combustion हो चुका है ना, मतलब थोड़ा बहुत जल चुका है, वो कंप्लीटली जलेगा नहीं, नहीं जलेगा क्योंकि उसको सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिला। लेकिन ये जो अनबर्न्ट वैक्स वेपर है ये सबसे अंदर इनरमोस्ट जोन में प्रेजेंट रहता है, and it if it can be carried outside then it can catches the fire. याद रखना, very very important, unburnt wax vapour. बच्चों इसका जो कलर जनरली हम लोगों को दिखता है वो ब्लैक दिखता है। तो आज आपका काम रहेगा कि आप अपने घर में एक कैंडल जलाइए और चेक करिए कि क्या आपको आउटर मोस्ट जोन का ब्लू कलर नजर आया, क्या आपको मिडिल जोन का येलो कलर नजर आया, और क्या आपको इनर मोस्ट जोन का ब्लैक कलर नजर आया। क्लियर है, समझ में आ रहा है सबको? यस। ये चीज़ कुछ याद रखना है आप लोगों को, और इसमें आप लोगों को ये चीज़ ध्यान देना, लीस्ट हॉट, लीस्ट हॉट जो होता है इसी को कोल्डेस्ट पार्ट भी बोलते हैं। कहीं कहीं पर बुक में ऐसा भी लिखा, कोल्डेस्ट, ठंडा है। और ठंडा का मतलब ये नहीं कि हम इसको बर्फ समझ लेंगे, नहीं, इनके मुकाबले, in comparison to the outermost zone and the middle zone, it is the least hot zone. तो इनर मोस्ट जोन में हम लोगों को इतना ही काम करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये डायग्राम के साथ साथ जो मैंने इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं वो सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब बच्चों एक क्वेश्चन आता है जनरली कुछ एक्टिविटीज़ को करने के लिए, ठीक है। आपके बुक में एक्टिविटी 4, 5 एंड 6 इस बात को रिप्रेजेंट करते हैं। एक्टिविटी 4 आपके बुक के हिसाब से एक्टिविटी 4, 5 एंड 6, और याद रखिए एक्टिविटी 4, 5, 6 ये किस किस को रिप्रेजेंट कर रहा है। जो 4 है ये इनर मोस्ट जोन के लिए है, इनर मोस्ट जोन को कुछ प्रूफ करना है, मैं बता रहा हूं क्या प्रूफ करना है। 5 जो है ये मिडिल जोन के लिए है, पहले समझ लो। और जो 6 एक्टिविटी है ये होगा आपका आउटर मोस्ट जोन के लिए।
हम लोग क्या करते हैं कि एक्चुअली ये सारी चीज़ें फ्लेम्स तो समझ जाते हैं, मगर एक्टिविटीज़ को हम अवॉइड करते हैं। और बच्चों एग्जामिनर्स जब आपके बुक्स में क्वेश्चन आते हैं तो वो ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं एक्टिविटीज़ से देते हैं। अब हम बात करते हैं कि उस एक्टिविटीज़ में हमें प्रूफ क्या करना है, क्योंकि बच्चों जब भी हम कोई एक्टिविटीज़ करते हैं, whenever we do the activities we want to try prove something, and in the activity 4, 5 and 6, out of these information we have to prove only one information regarding all these concepts. एक एक चीज़ों को प्रूव करने के लिए, कोई एक चीज़ ही है उसके अंदर, उसको प्रूव करने के लिए हम लोग ये बात करते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि कौन-कौन सी चीज़ों को हम प्रूव करते हैं। इसको नोट कर लीजिए ताकि मैं उस एक्टिविटी को बता सकूं। ओके बच्चों, अब हम बात करेंगे एक्टिविटी 4 को लेके। एक्टिविटी 4 मैं इसको आप लोगों को समझाऊंगा क्योंकि अभी मेरे पास वो सारे अपैरेटस नहीं है, इसलिए आप इसको सिर्फ समझिए कि क्या होता है और किस तरह इसको प्रूफ करना है। बच्चों ये कहानी ये बताता है, मैंने अभी बताया, कमेंट करिए एक्टिविटी 4 किस जोन के से रिलेटेड है। अभी अभी मैंने आपको इससे पहले बताया था एक्टिविटी 4 रिलेटेड है आपके इनर मोस्ट जोन से, है ना, ये दिमाग में याद रखना, it is related with the inner most zone. अच्छा, इनर मोस्ट जोन, इसका मतलब जो मैंने इनर मोस्ट जोन की जितनी कहानी बताई थी वो सारी कहानी आपके दिमाग में आना चाहिए। क्या आना चाहिए? सबसे लीस्ट हॉट होता है, it is black in colour, black colour होता है, ठीक है, और उसके अंदर प्रेजेंट क्या रहता है? अनबर्न्ट वैक्स वेपर, ठीक है, याद रखिए अनबर्न्ट वैक्स वेपर। बच्चों बस इसी पॉइंट को प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है? क्वेश्चन ऐसा कुछ आएगा, describe an activity, describe an activity which shows, which shows that, that innermost zone, that innermost zone contains, contains unburnt, unburnt wax vapor, unburnt wax vapor. कैसे प्रूफ करेंगे कि जो इनरमोस्ट जोन है उसके अंदर में अनबर्न्ट वैक्स वेपर है? बच्चों अभी भी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि जो अनबर्न्ट वैक्स वेपर्स होंगे वो जलेंगे, यानी अगर कभी हम उसको बाहर निकाल सकें तो वो जलेंगे। अब क्वेश्चन है कि इस एक्टिविटी में हमें वो बाहर ही निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक ग्लास ट्यूब लेते हैं। ग्लास ट्यूब क्या होता है? आपने देखा होगा स्ट्रॉ, प्लास्टिक स्ट्रॉ देखा होगा, जैसे आप किसी से कोई जूस पीते हैं, लस्सी पीते हैं, तो आप एक प्लास्टिक वाला स्ट्रॉ लेते हैं कोल्ड ड्रिंक्स पीते समय, है ना। वैसे कोल्ड ड्रिंक्स तो पीना नहीं है, बात किए हैं हम लोग पिछले वीडियोस में भी। तो उसमें आपने देखा होगा वो स्ट्रॉ प्लास्टिक का बना होता है। बच्चों उस प्लास्टिक का नहीं रह के अगर हम उसके ग्लास का इस तरह का स्ट्रॉ बना दें तो उसको हम ग्लास ट्यूब कहेंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब मान लो इसका मतलब जैसे स्ट्रॉ में दोनों तरफ एंड खुला हुआ रहता है, तभी तो आप खींच सकते हैं ना, एक तरफ आप जूस में डुबाते हैं और एक तरफ मुंह से खींचते हैं, तो इससे क्या होता है, वो जूस ऊपर है, यानी दोनों एंड स्ट्रॉ का खुला हुआ है। उसी तरह ग्लास ट्यूब का भी दोनों एंड खुला हुआ रहेगा। तो क्या करते हैं, ध्यान से सुनिए, ये रहा मेरा candle flame, ये मेरा मिडिल जोन और ये मेरा इनर मोस्ट जोन। ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ये मेरा कैंडल। अब क्या करेंगे बच्चों, ये प्रूफ किसमें करना है, activity four, inner most zone. Inner most zone में क्या प्रूफ करना है, प्रूफ ये करना है कि इनर मोस्ट जोन में अनबर्न्ट वैक्स वेपर प्रेजेंट रहते हैं। मतलब आपके दिमाग में होना चाहिए कि अच्छा ये जला नहीं है अभी, अभी इसको जलाना है। तो हम क्या करते हैं, इनर मोस्ट, जब ये कैंडल जलाते हैं तो इनर मोस्ट जोन के पास से एक ग्लास ट्यूब है ना, एक ग्लास ट्यूब ऐसे लगा देते हैं, टच कर देते हैं। क्या होगा इससे बच्चों, जो इसका वेपर निकल रहा है, है ना, वो क्या करेगा, इसके ट्यूब के अंदर से जाना शुरू करेगा और यहाँ से वेपर निकलना शुरू होगा, यहाँ से वेपर निकलना शुरू होगा। हम लोग क्या करेंगे, बाहर की तरफ से एक जलती हुई माचिस की तीली यहाँ लगा देंगे और आप देखेंगे it catches the fire. ये जो वैक्स वेपर जा रहा है इसमें आग लग रहा है, इसमें आग लग रहा है, ठीक है, एक flame, flame के रूप में, मतलब ये जो वैक्स वेपर निकल रहा है यहाँ पर जब आग लग रहा है तो वो एक flame टाइप का बना रहा है, flame बना रहा है। तो ये अगर जल रहा है और यहाँ flame बन रहा है, मतलब this proves that ये जो वैक्स वेपर निकल रहा था ये अभी जला नहीं था। अगर ये नहीं, flame यहाँ नहीं बनता तो हम ये बोल सकते थे दैट ये बर्न्ट हो चुका है। क्लियर हो रहा है? इसी एक्टिविटी को अपने, अपने लैंग्वेज में आपको नोट करना है। तो क्या आप इसको अपने लैंग्वेज में नोट कर सकते हैं? तो बच्चों आप इसको कोशिश करिए अपने लैंग्वेज में नोट करने के लिए। सेम वही चीज़ बताना है जो मैंने आप लोगों को बताया है। क्या बताना है? यही बताना है कि फर्स्ट बर्न अ कैंडल, एक कैंडल को जलाइए और उसके बाद placed a, placed a glass tube. बच्चों ये जो, ये जो मैंने इस तरह लंबा दिखाया है एक्चुअली में ये क्या है, ग्लास ट्यूब है। तो place the glass tube, place the glass tube in the innermost zone. We will found that the greyish white color, है ना, greyish white vapors, greyish white vapors are filled up in this tube and coming outside from the next end. देखो दो एंड है, एक यहाँ एंड है, एक यहाँ एंड है, तो इस एंड से वेपर जाएगा और यहाँ से निकलेगा। If we will, if we will place a burning matchstick near the mouth of the other end of the glass tube, then it produces the same flame as that of the candle flame. बच्चों ये वहां पर वैसा ही flame होगा जैसे ये flame है। अगर ऐसा होता है, this activity shows, क्या दिखाता है, that the innermost zone contains the unburnt wax vapor. Clear है? कितनों को समझ में आया? कमेंट करिए, अपना नाम बताइए, है ना, कितने बच्चों को ये एक्टिविटी समझ में आया। और आप लिख कर देखिए, मैं बिल्कुल इसमें बताने वाला नहीं हूँ, आप सिंपली खुद से लिख कर देखिए कि ये एक्टिविटी आप लिख सकते हैं कि नहीं। कोशिश करना है बच्चों, जब आप एट में आ गए हैं तो you have to try the activities with yourself. Don't worry, डरिए मत कि आप ये एक्टिविटीज़ नहीं लिख सकते और you want the necessary words for it. नहीं, ये सब कीवर्ड्स हैं, ये सब कीवर्ड्स हैं, याद रखना। ग्लास ट्यूब चाहिए, एक मैचस्टिक चाहिए, एक flame इसी तरह का जलेगा। अगर जल रहा है तो ये एक्टिविटीज़ ये बताता है that it contains the innermost, the innermost zone contains the unburnt wax vapour. Clear है? चलिए उसी तरह बच्चों अब सेकंड एक्टिविटीज़ की बात करते हैं। अब मैं बात करता हूं एक्टिविटी फाइव का। समझते चलिए एक्टिविटी फाइव। ये बच्चों मैंने क्या बताया था, ये जनरली होगा आपका मिडिल जोन को लेकर।
मिडिल जोन को लेकर। तो जाहिर बात है अब मुझे कोई भी एक्टिविटी करना होगा तो मिडिल जोन। अच्छा, मिडिल जोन में मुझे क्या प्रूफ करना है? अब आप मुझे बताइए मिडिल जोन में क्या रहता है, कमेंट करिए, वीडियो पॉज करिए और बताइए कौन सा चीज मिडिल जोन में प्रेजेंट रहता है। मैंने आपको चार पांच फ्लेम्स का जब डायग्राम बनाया था तो उसमें लिखा था कि कौन सा चीज इसके अंदर प्रेजेंट रहता है। कमेंट करिए। एग्जैक्टली अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स, और उसी को लेकर हमें प्रूव करना है। क्वेश्चन क्या आएगा, मतलब एक एक्टिविटी आपको दिखाना है, describe an activity that which shows, which shows that, which shows that कौन सा जोन, यहां इनरमोस्ट जोन था तो यहां क्या हो जाएगा, that middle zone, middle zone, middle zone. अच्छा, मिडिल जोन का एक और नाम क्या है, कमेंट करिए। मिडिल जोन का एक और नाम क्या है? हाँ देखिए नहीं, मिडिल जोन का एक और नाम क्या है, हाँ कमेंट करिए। Yes, it is known as a luminous zone. Very good. तो बच्चों एग्जाम में क्या होगा पता है, एग्जाम में मिडिल जोन नहीं देगा, एग्जाम के क्वेश्चंस में क्या दे देगा, ल्यूमिनस जोन, ठीक है, और बोलेगा बताओ अब इस एक्टिविटी को प्रूव करो, या बोलेगा कि which thing is present in the luminous zone of the candle flame. तो आपको मालूम होना चाहिए कि ल्यूमिनस जोन किसको बोलते हैं। ओके, तो describe an activity which shows that the middle zone contains, क्या कंटेन्स करता है जल्दी कमेंट करिए, कंटेन्स अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल। कुछ बच्चे कमेंट नहीं करते है ना, कमेंट्स ये मत करो कि सर आपका वीडियो अच्छा है चाहे खराब है, वो कमेंट नहीं करना। मैं जो क्वेश्चंस यहाँ बोल रहा हूँ आप ये चेक करो कि क्या आपको वो आपको आपके ब्रेन में वो सब चीज़ सेटअप हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, ठीक है। तो आप ये ध्यान दोगे, contains the unburnt carbon particle. अब इसको प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे, अब बच्चों सेम चीज़, कैंडल जो तो कम से कम जलाना ही होगा, मतलब ये चीज़ तो कॉमन ही है, तो क्या करेंगे, टेक अ बर्निंग कैंडल। तो ये रहा आउटर मोस्ट, ये रहा मिडिल और ये रहा ये, ठीक है, इनर मोस्ट जोन। किसको प्रूफ करना है बच्चों, किसको प्रूफ करना है, किस में प्रूफ करना है, कौन से जोन में, कमेंट करिए कौन से जोन में करना है। आपको करना है मिडिल जोन में। मिडिल जोन में क्या प्रूफ करना है, मिडिल जोन में अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल रहते हैं, ध्यान देना, अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल, इसी के चलते काला काला धुआं निकल रहा है। यहां पर था अनबर्न्ड वैक्स वेपर, मतलब जला नहीं है लेकिन जलेगा। क्लियर, दोनों में अंतर समझो, unburnt wax vapour, unburnt carbon particle. बच्चों को समझ ही नहीं आता, वो लिख देते हैं कहीं भी कुछ भी, इसलिए ध्यान देना। क्या करते हैं, इस जैसे यहां पर ग्लास ट्यूब लिए थे बच्चों, इस जगह पर ग्लास ट्यूब नहीं, ग्लास स्लाइड लेते हैं। स्लाइड कैसा होता है स्लाइड, इस तरह का थोड़ा सा। अगर किसी को समझ में नहीं आता तो फिर ये समझो, कभी-कभी आप ब्लड टेस्ट कराने गए होंगे और ब्लड टेस्ट में आपने देखा होगा वो एक स्लाइड लेके इस तरह खींचता है, है ना, शीशे का रहता है, ग्लास का रहता है, ग्लास का रहता है, और उसका उसी को हम ग्लास स्लाइड बोलते हैं। करना क्या है, इस ग्लास स्लाइड को किसी चिमटे से पकड़ लो, चिमटे को टोंग्स बोलते हैं, उसको पकड़ के कहाँ रख दें, ये मिडिल जोन के ऊपर रख दें, मिडिल जोन के ऊपर रख दें। अब आपको क्या नजर आएगा वो समझिए, क्योंकि ऑब्जर्वेशन ही जरूरी है। अगर आपको ऑब्जर्वेशन नहीं आएगा तो समझ में नहीं आएगा। अब देखो ये रहा ग्लास स्लाइड, जब आप थोड़ी देर के लिए इसके ऊपर रखते हैं तो आप देखेंगे, ध्यान से समझिएगा, यही ऑब्जर्वेशन पकड़ना है आपको, एक सर्कुलर डार्क रिंग बन जाता है, काला काला एक रिंग बन जाता है, ठीक है। लेकिन बच्चों बीच में कुछ नहीं होता, मतलब बीच वाला जो रीजन्स है वो वाइट ही रहता है, काला काला सिर्फ कहाँ डिपा, ये ब्लैकिश तरह का रिंग जो है, ग्रेइश रिंग जो है, वो आपका इस ग्लास स्लाइड के ऊपर बन जाता है। अब यहाँ दो क्वेश्चंस हुए। पहला क्वेश्चन हुआ ब्लैक रिंग क्यों हुआ और व्हाइट स्पेस, व्हाइट स्पेस बीच में क्यों हुआ। इस दोनों बातों को ध्यान देना है। तो बच्चों आपको मालूम है जहां पर अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स हैं वही तो काला काला धुआं फेंक रहा था, ठीक है। तो ये ब्लैक रिंग किसकी वजह से हो रहा है? Because of the unburnt carbon particle. तो क्या लिखेंगे? The black ring forms, the black ring forms because of, because of unburnt carbon particle. समझ में आ रहा है सबको? इजी लग रहा है? ओके, अब ध्यान दो बच्चों। अब क्वेश्चन है कि सर ये बीच में व्हाइट क्यों रह गया? कोई आंसर बता सकता है? कमेंट करिए, बीच में व्हाइट क्यों रह गया? Why the, why the ring has a white space in the middle of it, in the centre of it. The centre of the ring, the centre of the ring, याद रखो, the centre of the ring doesn't contains the unburnt. पहला चीज तो यही बोलेंगे ना कि सर मिडिल वाले जोन में जरूर अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल डिपॉजिट नहीं हुआ, जमा नहीं हुआ। आपने देखा होगा अगर आप कैंडल जलाते हैं और ऊपर में कोई चीज़ रख दो, कोई बर्तन रख दो, कुछ रख दो, तो वो काला काला धुआं वहाँ पर स्मोक टाइप का वहाँ इकट्ठा हो जाए। बच्चों वही कार्बन, अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स है। लेकिन हम लोग थोड़ा सा साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात कर रहे हैं, इसीलिए हम लोगों ने ग्लास स्लाइड लिया और वहाँ पर उसको प्लेस किया। तो बच्चों जो ये व्हाइट वाला जगह है ना, ये जनरली इसके ऊपर पहला रीज़न यही देंगे कि सर इसके ऊपर कोई अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल्स आया ही नहीं। और दूसरा क्या बोलेंगे, देखो हमने इस ग्लास स्लाइड को मिडिल जोन पे रखा था, तो ये जो इनर मोस्ट जोन है ये भी तो बीच में लग रहा है, मतलब इनर मोस्ट जोन जो है वो वहाँ पर कार्बन पार्टिकल्स को जमने नहीं दिया। क्लियर हो रहा है? ठीक है। तो क्या लिखेंगे? Because that centre part, centre part was over the dark inner zone. क्या लिखेंगे? व्हाइट स्पेस क्यों है? क्योंकि centre part, centre part was over, over dark inner zone. ये जो बीच में डार्क इनर जोन, ये बीच में आपका व्हाइट इसीलिए रहा क्योंकि ये जो पार्ट था ग्लास स्लाइड का, वो वाला पार्ट जो इनर मोस्ट जोन के ऊपर था, इसके चलते वहां पर ब्लैकिश तरह का कलर नहीं डिपॉजिट हुआ। तो क्या हम इस एक्टिविटीज को अपने लैंग्वेज में लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, ट्राई तो करिए। मुझे भरोसा है कि मेरे सारे बच्चे इसको लिख सकते हैं और जितने भी लोग ये वीडियोस देख रहे हैं वो सब लोग अपने इस लैंग्वेज में लिख सकते हैं। ट्राई ज़रूर करना है ताकि आप इसको कंप्लीट कर सकें। ओके, तो बच्चों ये दोनों एक्टिविटीज हो गई, एक्टिविटी 4 एंड एक्टिविटी 5। मुझे उम्मीद है कि आपको एक्टिविटी 4 एंड एक्टिविटी 5 अच्छे से समझ में आ गया होगा। ट्राई करिए लिखने का, जो जो मैंने बताया सिंपली वही लिखना है। क्या लिख सकते हैं? Take the glass slide, burning candle, place over the middle zone. याद रखना मिडिल जोन को प्रूफ करना है तो मिडिल जोन के ऊपर रखेंगे, इनर मोस्ट जोन को प्रूफ करना है तो इनर मोस्ट जोन पे रखेंगे। क्लियर है? और दोनों में क्या क्या रहता है उस flame के डायग्राम में आप लोगों को पता चल गया है। अब लास्ट एक्टिविटी जो बचती है 4, 5 एंड आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से activity number 6 which helps to prove about the outermost zone. अब आउटर मोस्ट जोन में कुछ प्रेजेंट तो नहीं रहता, लेकिन एक खास बात है जो मैंने आपको माचिस से बताया था। क्या बताया था? It is the hottest zone of the candle flame. मतलब वो एक्टिविटी आपको प्रूव करना है कि the outermost zone is the hottest zone of the candle flame and how will you prove it, कैसे आप इसको प्रूव करेंगे। ठीक है, तो चेक करते हैं, जल्दी से इसको नोट कीजिए और फिर हम लोग एक्टिविटी 6 में चलते हैं। बच्चों जो नेक्स्ट हम लोगों को प्रूव करना है वो एक्टिविटी 6 में, and it comes and it is based on the outermost zone. So if I have to prove, यानी एक्टिविटी 6 जो है उसमें क्या प्रूव करना है, तो हम बोल सकते हैं describe an activity, describe an activity which shows, which shows that, which shows that outermost zone, outermost zone is the hottest zone, is the hottest zone. बहुत इजी और आराम से आप इसको लिख सकते हैं। इसको प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, करना तो वही है, सबसे पहले एक कैंडल जलाएंगे, मालूम है आपको 3 रीजंस होंगे। ये रहा कैंडल। अब मुझे बताओ किस चीज़ में किस जोन को प्रूफ करना है, आउटर मोस्ट जोन को प्रूफ करना है, मतलब बाहर की तरफ। और बच्चों इसके लिए हम क्या करते हैं, एक copper rod, thin copper rod. Copper क्या होता है, कॉपर क्या होता है, आप अपने घरों में जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस देखते हैं, है ना, जो तार देखते हैं, है ना, बिजली का तार जो आ रहा है उसके अंदर कॉपर रहता है। बच्चों उसको थोड़ा सीधा कर लो, वो वाला चीज़ हम यूज़ कर सकते हैं। अब क्या करते हैं, ये जो थिन कॉपर रॉड है कहाँ रखेंगे अब आप बताओ, जाहिर बात है हम कहाँ रख रहे हैं, आउटर मोस्ट जोन में। क्या प्रूफ करने के लिए, हम ये प्रूफ करने के लिए रख रहे हैं कि ये जो, ये जो आउटर मोस्ट जोन है ये हॉटेस्ट जोन है, पूरे तीनों flame से ज़्यादा हॉटेस्ट है। तो क्या आप देखेंगे बच्चों, जैसे ही हम इसको 30 सेकेंड्स के लिए रखते हैं ये रेड हॉट हो जाता है, गर्म हो जाता है, है ना, गर्म हो जाता है। अगर गर्म हो रहा है तो गर्म कौन कर सकता है, जो पहले से गर्म हो, यानी outer most zone hottest zone है, इसके चलते वो गर्म हो रहा है। अगर यही कॉपर रॉड को मैंने यहाँ रखा होता इनर मोस्ट जोन में तो क्या होता, क्या होता बताओ, क्या होता, it gets blackened, काला हो जाता। क्यों? क्योंकि दोनों का एरिया है ना, इसके ऊपर भी चल रहा है, क्योंकि वैक्स वेपर है, वैक्स वेपर है, उसके चलते भी ये काला हो सकता है। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है सबको? यस।
सॉरी, ध्यान देना ये बच्चों एक खास बात, ये इनरमोस्ट जोन पे नहीं, अगर हम लोग इसको मिडिल जोन पे रखते हैं ना, मिडिल जोन के अंदर रखते हैं तब ये होता। इनरमोस्ट जोन में तो अनबर्न्ट वैक्स वेपर होता है, इसीलिए हम क्या करते हैं इसको ल्यूमिनस जोन में रखते हैं। तो कैसे लिखेंगे इसको, सेम वही चीज़, take a burning candle, place a copper rod, copper rod over the outermost zone for the 30 seconds, and after that we find that this copper rod becomes red hot. If it becomes red hot, then it indicates that the outermost zone is the hottest zone. क्या ये तीन चार लाइन आप खुद से नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। और ट्राई करिए, क्लास 8 में जब आप आ गए हैं तो बच्चों आपको एक्टिविटीज़ जो है, कम से कम साइंस में जो एक्टिविटीज़ होते हैं उनको अपने लैंग्वेज में लिखना चाहिए। You can take the help of the book, आप बुक का हेल्प ज़रूर लीजिए, बुक को ज़रूर पढ़िए, मगर लैंग्वेज आप अपना यूज़ करिए ताकि आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकें। जब आप 8 के बाद 9, 10 में जाएंगे तो वहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स में खुद को एक्सप्रेस करने का क्वेश्चंस आते हैं। तो प्रैक्टिस क्यों नहीं अभी से शुरू किया जाए और इसी साइंस से शुरू किया जाए, ठीक है। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ है जो आपको जानना है, आपको करना है। इस वीडियोस में मैं सिर्फ flame के बारे में ही आपको डिस्कस कर रहा हूँ और फ्लेम्स के रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स होंगे वो सब इसमें क्लियर हो जाएंगे। ट्राई करिएगा क्वेश्चन आंसर्स flame से रिलेटेड, और आप देखोगे इस वीडियोस को देखने के बाद अगर आप flame से रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स होगा उसको ट्राई करिए, एक भी क्वेश्चन आपसे छूटेगा नहीं। क्लियर है? क्या आपको ये वीडियो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ज़रूर कमेंट करिए, और जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं उसका आंसर ज़रूर होना चाहिए। खासतौर से which zone is the non luminous zone, which zone is known as the luminous zone, which is the hottest zone, which is the least hottest zone, और कौन से जोन में क्या चीज़ प्रेजेंट रहता है और उसके एक्टिविटीज़ को कैसे हम प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियोस में आपके पास क्वेश्चन आंसर जाएगा और उसके बाद एक पार्ट और बनेगा इसका, fourth part, that will contains the fuel characteristics of the good fuel as well as the calorific value, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को क्लास 8 में कैलोरिफिक वैल्यू में बहुत डाउट होता है और न्यूमेरिकल्स जो उसमें होते हैं वो आप लोगों को समझ में नहीं आ रहे हैं। तो चेक करते हैं कि हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में क्या लेकर आते हैं। तो ये सारी चीज़ों को आप अपने किताब में पढ़िए और अपने कॉपीज़ में नोट करिए, ठीक है। टिल देन पढ़ाई करते रहिए and all the very best. Thank you.